दोस्तों गर्मियों में मेठी लस्सी पीने में बहुत मज़ा आता है लेकिन इसके फाइदे हैं या नुकसान हैं फाइदे हैं तो क्या-क्या फाइदे हैं ये काफी लोग नहीं जानते हैं सिर्फ ठंड़क के लिए लोग पीते हैं लेकिन गर्मियों में अगर आप ठंडी लसी पीते हैं, तो ऐसे कुछ विसेस फायदों के बारे में हम लोग इस वीडियो के अंदर बात करेंगे, जिसका जानना आपके लिए बेहज जरूरी है, अगर ये जानते हैं, तो आप भी आज सही स्टार्ट कर देंगे गर्मियों मे लसी पीना, मेठी लसी को पीना, समझरी के लिए वीडियो के साथ अंतक्त बने रहें, बहुती रोचक जानकारी होने बाली है, चैनल पर पहली बार हैं, तो पहली चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि इस ट्राइब की वीडियो में लेकर करके आता रहता हूं, और वीड पूर मात्रा में कार्बो हाइड्रेक, सोडियम, प्रोटीन, कैलसियम और फाइवर आधी पाये जाते हैं, इसके सेवन से पाचन तंत्र मजबूत होने के साथ ही हड्डियां भी मजबूत होती हैं, गर्मियों में लसी पीना स्वास्ति की दिरिष्ट से काफी अच्छा होता है, ये पेट को ठंडा रखने के साथ ही साथ सरीर में गर्मी लगने से भी बचाने का काम करता है, मिठिलसी पीने में काफी स्वाधिस्ट होने के साथ ही साथ सरीर के लिए आने को फायदे लेकर आती है, इसमें मौजूद इलेक्ट्रोलाइटिक सरीर में पानी की कमी नहीं होने देता है और पेट को हेल्दी बनाए रखता है मिठी लसी पीने से आपकी इम्मिनिटी मजबूत होती है आईए जानते हैं मिठी लसी पीने से और इसके अन में क्या-क्या फायदे हो सकते हैं सभी फायदों के बारे में एक बार जरूर जान करके जाना आपके लिए बहुत फायदे मंद हो सकता है सबसे पहला आपके पाचन तंतर को इंप्रूब करता है गर्मे में मिठी लसी पीने से पाचन तंतर मजबूत होता है और पेट स्वस्त रहता है मिठी लसी पोशकत्तों से भरपूर होती है इसमें मवजूद फाइबर पेट में कब्स गैस और एसिडिटी की समस्या को आसानी से दूर करता है मिठी लसी को दिन में पीना सरीर के लिए बहुत ही जादे फाइदे मंद होता है इसके अलावा आपके हड्डियों के लिए गर्मी में मिठी लसी पीने से हड्डिया मजबूत होने के साथ ही साथ मानस्पेसियों का दर्द भी आसानी से दूर होता है मिठी लस्टी में मवजूद कैलसियम ठकान को भी आसानी से दूर करता है इसको रोजाना पीने से दांत भी आपके मजबूत होते हैं और हेल्दी बने रहते हैं इसलिए आप मिठी लस्टी का सिवन जरूर करें इसके अलावा लू से भी बचाने का काम करता है गर्मियों मिठी लस्टी पीने से सरीर का लू से बचा होता है गर्मियों में लू के प्रकोप से बचने के लिए इसे रोज जो है आप सिवन कर सकते हैं गर्मी से बाहर निकलने पर लस्टी पीने से लू नहीं लगती है सरीर भी आपका स्वस्त बना रहता है कई बार धूप से आने के बाद सिरदर्द की समस्या देखने को मिलती है लस्टी पीने से लू लगने के वज़े से जो सिरदर्द होता है वो भी बहुत ही आसानी से दूर हो जाती है इसके अलावा वजन को घटाने में भी मददगार होता है अगर आप लंबे समय से वजन चीनी की जगर पर आप जो है कोकोनट सुगर बगएर इस्तमाल कर सकते हैं या फिर गुड बगएर इस्तमाल कर सकते हैं चीनी जो है आपके लिए लुकसंदायक हो सकता है इसके अलावा तनाव को दूर करने का भी काम करता है गर्मी में मिठी लस्सी पीने से दिमाग ठंड होती हैं और सरीर स्वस्त बना रहता है मिठिलसी पीने से सरीर को कई तरह के फाइदे मिलते हैं लेकिन ध्यान रखें अगर आपको किसी भी प्रकार की कोई बीमारी है कोई लाज चल रहा है कफ से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम है तो आप अपने दोक्टर की चला हो लें उसके बाद ही मिठिलसी पीएं और बहुत जादे ना पीएं ये भी आपको ध्यान रखने की जरूरत है और उसके साथ में भी ध्यान रखना है कि आप दिन में पी करते हैं यानि सुबह के नास्ते से लेकर के दिन डूबने से पहले ही आप इसका से बन कर सकते हैं रात के लिए दही या फिर लसी नहीं बना हुआ है उस वक्त जो है आपको प्रोब्लम कर सकता है तो दोस्ते वीडियो इंफरमेशन आपको कैसा लगा प्लीज आप कमेंट में ज़रूर बताएं इसी प्रकार की बहुत सारी वीडियो को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें चैनल के साथ बने रहें क्योंकि मैं स्टाक की तमाम वीडियो लेकर के आता रहता हूँ मैं मिलता हूँ नेस्ट किसी और चीन फरमेड़ी वीडियो के साथ में पूर आता हूँ